आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल है कि चित्र में एक घिरनी दिखाई गई है जिसका द्रव्यमान m है तथा अपने अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण आई है। घिरनी पर एक से एक डोरी जा रही है जिसका एक सिरा छत से और दूसरा सिरा एक स्प्रिंग से बंधा हुआ है। स्प्रिंग का दूसरा सिरा छत से जुड़ा हुआ है। ठीक है, ये हमें घिरनी दिखाई गई है। घिरनी के केंद्र की सरल आवर्त गति का आवर्तकाल ज्ञात कीजिए। स्प्रिंग का स्प्रिंग नियतांक के है, ठीक है, ये के दिया हुआ है तथा डोरी घिरनी पर फिसलती नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें दिया गया है। तो मान लेते हैं हम इसका तनाव यहाँ पे अगर जो इस स्ट्रिंग में डोरी में तनाव टी होगा, वही तनाव हमारा यहाँ पे होगा स्प्रिंग में। ठीक है, क्योंकि एक ही डोरी से बंधा हुआ है और ये ऊपर छत से दोनों बंधे हुए हैं। ठीक है, इसका स्प्रिंग नियतांक के दिया हुआ हमें। ठीक, तो यहाँ पे हम लिखेंगे, ठीक है, तो माना डोरी में तनाव टी है, साम्यावस्था के लिए स्प्रिंग की लंबाई में वृद्धि कितनी हो जाएगी, मान लें अगर एक्स वृद्धि हो जाएगी तो आप जानते हैं कि एफ बराबर के एक्स होता है और यहाँ पे बल क्या लग रहा है, टी, तनाव बराबर हो जाएगा आपका के एक्स। तो यहाँ से एक्स कितना हो जाएगा, कितनी वृद्धि हो रही है, टी बटा के। ठीक है, यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे टी तनाव लग रहा है, दोनों बराबर होंगे क्योंकि साम्य उतना ही तनाव, अगर ये बराबर नहीं होंगे तो हमारा बल आघूर्ण जो होगा वो उसके द्रव्यमान केंद्र के परितः जो है शून्य नहीं होगा, इसलिए तनाव इन दोनों में बराबर है। ठीक है, तो अब स्थानांतरित साम्यावस्था के लिए घिरनी के लिए अगर हम देखें, घिरनी के लिए आप देखेंगे तो अगर इसका द्रव्यमान m है तो नीचे की तरफ m इधर एम जी लगेगा। ठीक है, वो किसके बराबर होगा, वो ऊपर की तरफ जो बल लग रहा है उसके बराबर होगा। कितने बल लग रहे हैं, T plus T two T. ठीक है, तो इस घिरनी के लिए आप क्या लिखेंगे, घिरनी की साम्यावस्था के लिए, घिरनी की साम्यावस्था के लिए, संतुलन के लिए साम्यावस्था। ठीक है, घिरनी की साम्यावस्था के लिए क्या लिखेंगे, इसके लिए लिखेंगे हम लोग टू टी बराबर टू टी बराबर एम जी। ठीक है, ये बराबर होगा, या तो इसे ले सकते हैं हम, हम यहाँ पे इसको और क्या लिख सकते हैं, ये बराबर हो जाएगा आपका टी बराबर क्या आपका के एक्स है, तो यह आ जाएगा आपका दो के एक्स बराबर एम जी। ठीक है, या एक्स लिख सकते हैं यहाँ से एम जी बटा टू के आ जाएगा यहाँ से। ठीक है, ये आ गया आपका लंबाई में वृद्धि कितनी हुई उसकी घिरनी में, मतलब स्प्रिंग की लंबाई में वृद्धि एक्स का मान इतना मिल गया आपको एम जी बटा टू के। ठीक है, ठीक है, अब मान लें हमारी घिरनी खींचने के बाद क्या हुई, थोड़ी नीचे आ जाती है। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं अगर मान लो ऐसे बना लें कि ये थोड़ा सा ऐसे नीचे आ जाएगी, इससे लगी हुई। ठीक है, यहाँ पे तो इसकी लंबाई में कुल कितनी वृद्धि हो जाएगी, इसमें एक्स वृद्धि हो रही है यानी इतनी दूर एक्स है। ठीक है, तो यहाँ भी उतनी दूर वृद्धि होगी एक्स, दाईं तथा बाईं और दोनों होगी, क्योंकि हमारी डोरी की स्थिति तो डोरी की लंबाई बढ़ नहीं रही है, तो ये जब आएगा तो एक्स दूरी इतना, एक्स दूरी इतना, ये नीचे आएगा, तो यानी कि कुल कितनी वृद्धि हो जाएगी इसकी लंबाई में, कुल वृद्धि आपकी टू एक्स हो जाएगी। ठीक है, तो इस क्षण हम निकाय की ऊर्जा क्या होगी, पूरी निकाय की ऊर्जा निकालेंगे तो इस क्षण हमारी निकाय की ऊर्जा, ठीक है, निकाय की स्थितिज ऊर्जा, निकाय की ऊर्जा आपकी आ जाएगी, ऊर्जा बराबर यू बराबर क्या होता है हम जानते हैं, एक बटा दो ठीक है, एक बटा दो, क्योंकि घिरनी उस पर घूम रही तो आई ओमेगा स्क्वायर घूर्णन गति के कारण प्लस एक बटा दो कुल ऊर्जा निकालना है, एक बटा दो एम वी स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि नीचे की तरफ़ जा रही है। और क्या होगा, और एक्स उसमें वृद्धि हो रही है तो हो जाएगा आपका ये बराबर आज कितना आएगा, ये तो इन गति के कारण हुआ, और नीचे कितना आ रहा है, आपकी स्थिति ऊर्जा कितनी होगी, माइनस नीचे की तरफ़ जा रहा है तो माइनस एम जी एक्स होगा, प्लस इस आपका इस स्प्रिंग की वजह से कितनी ऊर्जा आएगी उसकी, एक बटा दो के एक्स स्क्वायर, तो एक बटा दो के और एक्स का मान कितना है आपका, के एक्स स्क्वायर यानी एक्स का मान है आपका एम जी बटा दो के, ठीक है, ये आ जाएगा। पहले इतनी लंबाई थी जब हमारी संतुलन की अवस्था में थी तो एम जी बटा टू के थी, और बाद में कितनी लंबाई बढ़ गई, प्लस टू एक्स इसका होल स्क्वायर, ठीक है, समझ आ रहा। पहले इतना एम जी बटा दो के था जब साम्यावस्था में थी हमारी पूरी घिरनी, इसके बाद जब उसे खींचेगी अपने भार की वजह से तो लंबाई में कितनी वृद्धि होगी, टू एक्स, तो वो पूरा ये पूरा आपकी ऊर्जा आ जाएगी, निकाय की पूरी ऊर्जा, ठीक है। तो इसको आप क्या लिखेंगे हल करके, इसको आप लिख सकते हैं आप, ये हो जाएगा यू बराबर, थोड़ा नीचे लिख देता हूँ क्योंकि बड़ा एक्सप्रेशन आपका है, ठीक है, ये पूरा यहाँ से आ जाएगा आपको, ये हो जाएगा यू बराबर आ जाएगा एक बटा दो आई, आई का मान हो जाएगा आई और ओमेगा स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हैं हम लोग, एक बटा दो, इसको अगर कॉमन ले लें यहाँ से तो एक हो जाएगा एक बटा दो, अगर कॉमन लें यहाँ से प्लस क्या कॉमन लेंगे आप, आप यहाँ से अगर आप देखें तो ओमेगा वी बराबर होता है, जानते हैं हम यहाँ लिख देता हूँ वी बराबर आर ओमेगा होता है, ठीक है। तो अगर ओमेगा को क्या लिखेंगे, V square by R square, ठीक है। ये पूरे को बस को आपको हल करना है, आपको आवर्तकाल मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ से, ठीक है, एनर्जी मेथड से, ऊर्जा के मतलब ऊर्जा के मेथड से अगर आप करेंगे तो यहाँ इसको हो जाएगा, यह रह जाएगा आपका आई ओमेगा स्क्वायर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर बटे आर स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, प्लस एक बटा दो एम वी स्क्वायर होगा, प्लस इसको क्या करिए, M G minus M G X भी था, ठीक है, इसको लिख देते हैं माइनस एम जी एक्स, ठीक, माइनस एम जी एक्स, ठीक है, प्लस एक बटा दो इसको के है, इसको पूरे को A minus A plus B का होल स्क्वायर से खोल देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, पहला वाला एम स्क्वायर जी स्क्वायर बटे four K square plus four X square हो जाएगा plus two A B, two A B क्या होगा, दो गुड़े दो एक्स गुड़े एम जी बटा टू के, ठीक, ये पूरा आपका यहाँ से हो गया, ठीक है। इसको हल करते हैं और ये हो जाएगा, यहाँ से अगर आप कॉमन लें, अब यहाँ पे कॉमन लेते हैं, एक बटा दो कॉमन लेंगे और वी स्क्वायर भी है तो वी स्क्वायर भी कॉमन ले लेते हैं, बाहर ले लेते हैं। यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ बचेगा आई बटा आर स्क्वायर प्लस यहाँ बचेगा एम, ठीक है, ये बचा, ये हो जाएगा माइनस एम जी एक्स, ठीक है, प्लस अब एक बटा दो के को अंदर ले जाते हैं तो इससे जब गुणा करेंगे तो ये ये हो जाएगा एम स्क्वायर जी स्क्वायर बटे एक के से कट कट जाएगा, ये बचेगा चार दूनी आठ के बच जाएगा, ठीक है? प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका के से गुणा होगा, हो जाएगा दो के एक्स स्क्वायर, क्योंकि दो दूनी चार हो जाएगा, इससे गुणा करके दो से दो कट जाएगा, ये हो जाएगा फोर के टू के एक्स स्क्वायर, ठीक है? इसमें आएँगे प्लस ये वाला क्या आएगा, ये वाला दो एक दो तो इससे कटेगा देखिए, और एक दो जब आप इसको इससे गुणा करेंगे तो दो ये भी दो कट जाएगा, और के से के भी कट जाएगा, केवल क्या बचेगा, एम जी एक्स बचेगा आपका, एम जी एक्स बच जाएगा, और ये वाला इससे कट जाएगा, प्लस माइनस है दोनों एक दूसरे से, तो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएँगे। फिर यहाँ क्या बचेगा, यहाँ पे इसको आ, ये आ जाएगा आपका एक बटा दो आई बटे R square plus M plus M square G square बटे आठ के प्लस टू के एक्स स्क्वायर, ये आपका आपका निकाय की कुल ऊर्जा हो गई। तो चूँकि पूरी संगत में हमारी निकाय की कुल ऊर्जा का कोई क्षय नहीं हो रहा है, मतलब एक नियतांक है, ठीक है, क्योंकि आप लिखेंगे पूरी संगत में हमारी ऊर्जा का क्षय नहीं हो रहा है, संगत में, ठीक है, ऊर्जा का क्षय नहीं हो रहा है, ठीक है, नहीं हो रहा है, ठीक है, इसलिए क्या लिखेंगे, मतलब ये हमारा नियत रहता है, इसलिए हम इसको लिख सकते हैं अगर d u by d t ये क्या होगा, शून्य, क्योंकि एक नियतांक है, ठीक है, तो यहाँ से d u by d t इसको जीरो करते हैं तो इस क्या होगा आपका, पहले का ये वी स्क्वायर भी था यहाँ, ठीक है, यहाँ होगा एक बटा दो आई तो कांस्टेंट है, R square plus M into V square का अगर टी के रिस्पेक्ट में आप डिफ्रेंशिएशन यानी अवकलन करेंगे क्या आएगा, ये आएगा two V d V by D T, ठीक है, प्लस ये पूरा नियतांक है, देखो शून्य हो जाएगा, एम नियत है तो इसका द्रव्यमान जी का मान भी नियत होता है, के स्प्रिंग नियतांक भी कांस्टेंट होता है, तो ये पूरा शून्य हो जाएगा आपका, और इसका क्या आएगा टू के, और एक्स स्क्वायर का क्या होगा two x d x by d t, ठीक है, और d x by d t आपका क्या है, ये d x by d t क्या होता है, वेलोसिटी, ठीक, तो वी है, वी यहाँ भी है, एक वी यहाँ भी है, ये दोनों वी एक दूसरे से कट जाएँगे क्योंकि इधर हमारा शून्य है, ठीक है, यू को आपने शून्य किया था, ये जीरो हो गया, यहाँ से दोनों कट जाएँगे, यहाँ क्या बचेगा आपका एक बटा दो, दो से दो काट दीजिए यहाँ से, ठीक, दो से दो को इसको भी कट कर दीजिए, तो यहाँ पे क्या बचेगा आपका, ये आ जाएगा आपका हमारा आई बटा R square plus M into, यहाँ पे क्या बचा डी वी बटे डी टी, और दूसरे वाले टर्म को इधर ले आते हैं तो माइनस ये बचेगा दो दूनी चार माइनस फोर के एक्स बचेगा, ठीक है, तो यहाँ से d v by d t क्या होता है हमारा त्वरण होता है, तो आपको ए बराबर क्या आ जाएगा, ए बराबर माइनस फोर के एक्स बटे में आएगा आई बटे आर स्क्वायर प्लस एम, इतना मिल गया। तो इस ये हम देख रहे हैं कि हमारा त्वरण जो है एक्स के अनुक्रमानुपाती है, इसका मतलब हमारा ये सरल आवर्त गति हो रही है, ठीक है, सरल आवर्त गति कर रहा है, ठीक है, क्योंकि क्योंकि आप लिखेंगे अल्फा जो है अनुक्रमानुपाती है माइनस एक्स के, ठीक है। तो हम जानते हैं कि इसमें आवर्तकाल क्या होता है, आवर्तकाल, ठीक है, या तो यहाँ से लिख सकते हैं कि ये पूरा ओमेगा स्क्वायर है, या तो आप आवर्तकाल जानते हैं, आवर्तकाल बराबर होता है टी, टी बराबर होता है अंडर टू पाई विस्थापन बटा त्वरण, ठीक है, विस्थापन बटा त्वरण, विस्थापन आपका एक्स है, त्वरण ए है, तो विस्थापन बटा त्वरण करेंगे तो ये पूरा ऊपर चला जाएगा और फोर के नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा टी बराबर टू पाई अंडर रूट में विस्थापन बटा त्वरण क्या आ जाएगा, आई बटा आर स्क्वायर प्लस एम, ठीक है, बटे फोर के, ठीक है, बटा में फोर के, ये आपका आवर्तकाल हो जाएगा। ये हमसे पूछा है कि दिखाइए कि सरल आवर्त गति कर रहा है, उसका आवर्तकाल निकालिए, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।